नमस्ते बच्चों, आज हम एक से नौ तक आगे और पीछे की गिनती Forward एंड backward Counting करना सीखेंगे। गैफी के पास ज़मीन पर नौ वर्ग आकार के डिब्बे वाला हॉपस्कॉच बना है, जिसमें एक से नौ तक की गिनती लिखी है। ये देखो, इसमें एक से नौ तक की संख्या लिखी हुई है। मैं इसमें उछल कूद कर सकती हूँ। आप भी मेरे साथ ही खेल खेलना चाहेंगे? चलिए शुरू करते हैं। ये है एक। दोस्तों मेरे साथ बोलो एक। अब मैं इस डिब्बे के आगे लिखी संख्या वाले खाने पर कूदूँगी। दो। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं गैफी को अब कौन सी संख्या वाले डिब्बे में कूदना चाहिए? बिल्कुल सही, तीन। तीन के बाद कौन सी संख्या आती है? बिल्कुल ठीक, चार। बच्चों, गैफी को अब किस डिब्बे में कूदना चाहिए? आपने बिल्कुल सही सोचा, पाँच। इसके बाद गैफी संख्या छह, फिर सात, आठ और आखिर में नौ संख्या वाले खाने में कूदती है। यहाँ नौ आखिरी संख्या है। एक से नौ तक की संख्या में आगे उछलते हुए मैं यहाँ आ गई। इस खेल को पूरा करने के लिए मुझे पीछे लौटना होगा। क्या आप पीछे लौटने में मेरी मदद करेंगे? नौ के पीछे कौन सी गिनती है? हाँ, आठ। मेरे साथ बोलो आठ। आठ के पीछे सात, सात के पीछे छह, छह के पीछे कौन सी संख्या आती है? बिल्कुल सही दोस्तों, पांच। गैफी अभी संख्या पांच वाले डिब्बे में खड़ी है। पीछे जाने के लिए वह संख्या चार वाले डिब्बे पर कूदती है। बच्चों, गैफी को अब कौन सी संख्या पर कूदना चाहिए? आपने बिल्कुल सही सोचा, तीन। अब पीछे जाने के लिए गैफी संख्या दो वाले डिब्बे में कूदती है। क्या आप बता सकते हैं अब गैफी को पीछे जाने के लिए किस संख्या वाले डिब्बे में कूदना चाहिए? बिल्कुल सही, एक। अरे वाह, मैं वापस वहीं लौट आई जहां से मैंने ये खेल शुरू किया था। बच्चों, इस खेल को खेलने के लिए पहले गैफी ने आगे की गिनती की, यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ।
और फिर वापस आने के लिए पीछे की गिनती, यानी नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक। आप भी ऐसा ही खेल अपने दोस्तों के साथ खेलें और एक से नौ तक की संख्याओं को आगे और पीछे से गिनना सीखें।